සුරාමේරය මජ්ජපම්මඩත්ථාන වේරමණී සික්ඛාපදං සමාදියාමි। සුරාමේරය මජ්ජපම්මඩත්ථාන වේරමණී සික්ඛාපදං සමාදි।
मंदिर में जाना मेरा उद्देश्य नहीं है, मगर लोगों को ये बताना मेरा उद्देश्य है कि इन मंदिरों में हमें प्रवेश नहीं है। कालाराम नासिक का जो मंदिर था, उसमें बाबा साहब का ये कहना था। और कालाराम मंदिर में मैं जब गया अभी नासिक अगस्त के अंदर, तो वहाँ जो मुझे घुमाने ले गए तो उन्होंने कहा कि ये बराबर वाला जो थोड़ी दूर का जो टेंपल है, मंदिर है, वो गोरा राम मंदिर है। तो मुझे मुस्कुराहट आ गई। गोरा भी है और काला भी है, दो हैं, इसका मतलब एक नहीं है। हालाँकि मैं जानता हूँ कि जो राम है, जो राम शब्द है पाली के अंदर, जो आराम हमारे बने हुए हैं, जैतना राम, निगट्ठ राम, पुब्बा राम, ये जितने भी हैं, इसमें हमारे लोग रमण करते थे। रमण करने वाले को राम बोलते थे और जहाँ रमण करते थे उस जगह को आराम बोलते थे। इसलिए हमारे तो बिहार में लाखों और करोड़ों राम हैं। राम भरोसे, राम बिहारी, राम हरि, रा, राम बलराम, ये सारे जितने भी राम हैं हमारे ही हैं, इसमें कोई शक नहीं है। मगर वहाँ ये बात अभी कहने का समय नहीं है, क्योंकि जैसे जैसे आप पाली पढ़ेंगे खुद ही समझ जाएँगे। मैं बोलता हूँ तो बहुत सारे जो लोग हैं उनको दिक्कत हो जाती है, क्योंकि ये गहरे सब्जेक्ट हैं। बाबा साहब ने रहस्य बता दिए मगर खुद भी नहीं खोले, क्योंकि वो जानते थे कि समय अभी नहीं आया है ये बताने का कि कैसे सभ्यताएँ बदली जाती हैं और कैसे टेढ़ी होती हैं और कैसे मेढ़ी होती हैं और कैसे वो मिलावट की जाती हैं। इसलिए उन्होंने स्ट्रेट फॉरवर्ड बाईस प्रतिज्ञाएँ दे दी और वही हमको मानना चाहिए, दाएँ बाएँ नहीं उलझना चाहिए, क्योंकि हम जुड़ने का और जोड़ने का काम कर रहे हैं तो हमको ये भी पता होना चाहिए कि ये तोड़ने का और टूटने का जो काम है ये कैसे चलता है। क्योंकि अगर किसी चीज के इंजीनियर बन रहे हो और खास तौर से जुड़ने और जोड़ने के इंजीनियर बन रहे हो, अगर तोड़ने और टूटने के इंजीनियर नहीं बनोगे तो जुड़ने और जोड़ने की मास्टरी नहीं हो पाएगी, एमटेक नहीं कर पाओगे, बस डिप्लोमा लेके चले जाओगे और कहीं लेबर बन के काम करते रहोगे। जुड़ना है, जुड़ना है, जुड़ना है, जुड़ना है। तो ये भी पता होना चाहिए कि टूटे कब थे और तोड़ा किसने था, और टूटने और टूटने का जो काम है वो कैसे चलता है और कैसे चल रहा है। अगर ये समझ जाओगे तो जुड़ने और जोड़ने की काम की स्पीड बढ़ जाएगी, फिर पूरा मैकेनिज्म समझ जाओगे। ये टूटना और तोड़ना होता है, ये जुड़ना और जोड़ना होता है।
जब सारा समझ जाते हैं, फिर काम करने का बड़ा मज़ा आता है और उसकी स्पीड बढ़ जाती है और चेहरे पे चमक आनी शुरू हो जाती है, क्योंकि जब वो तोड़ेगा तो पता चलेगा तोड़ रहा है। तो जोड़ने के लिए आपको फिर ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, क्योंकि जब तोड़ेगा तो उसमें थोड़ा सा बस फेविकोल लगा देना, फेविक्विक लगा देना, वो वहीं जुड़ जाएगा, कोई दिक्कत ही नहीं आने वाली है। और कुछ समय बाद तो ऐसा हो जाएगा कि तोड़ेगा तो तोड़ने से पहले ही पता चल जाएगा तोड़ रहा है तो तोड़ने दोगे भी नहीं। और फिर कुछ समय बाद ऐसा होगा कि तोड़ने वाला आपको देखते ही भाग जाएगा कि कोई फ़ायदा नहीं, यहाँ बात भी करूँगा, ये समझ जाते हैं। क्योंकि सबसे पहले संघ था, बुद्ध से पहले संघ था, और बुद्ध से पहले अगर संघ था और जातियाँ नहीं थी और वर्ण नहीं था तो बमण बम्मण भी शब्द नहीं था। क्योंकि समण सारे लोगों को समण जब बोला गया जब बमण आ गए, बना तो हम सारे सारे लोग, क्योंकि किसी घर के अंदर अगर सारे के सारे काले हैं तो कौन कहेगा तू काला है, सारे काले हैं हम तो। या किसी घर के अंदर सारे गोरे हैं तो कौन कहेगा तू गोरा है, सारे गोरे हैं। जब तक कालों के बीच में कोई सफेद ना आ जाए तब तक उन्हें पता चलता है कि भाई ये रंग तो अलग है, ये रंग तो अलग है, फिर उसका नाम कुछ भी दे दो आप। ऐसे ही <clears throat> जो सारे गोरे लोग हैं अगर उनमें कोई काला ना आए तो उन्हें जिंदगी में पता ही ना चले कि कुछ काला रंग भी होता है या काले भी लोग होते हैं। ठीक वैसे ही जब यहाँ हम सभी लोग रहते थे तो हम सवर्ण लोगों के सवर्ण कहने की आवश्यकता नहीं थी। हम तो सारे के सारे भारत के, भारत शब्द भी नहीं था उस समय, जो जितना गोंडवाना लैंड कह सकते हैं या गोंड कह सकते हैं, पुराना नाम है, बहुत पुराना, या जो उस समय नाम कहते थे आपस में, बहुत सारे नाम इसके चलते हैं आपस में एक दूसरे को कहने के, वो नाम चला करते थे। मगर समण जो था वो समता में रहने वाले, जो समता में रमण करते हैं, ये शब्द बन चुके थे। तो जब बमण लोग इधर आए, बमण का मतलब, बम का मतलब होता है विपरीत, विपरीत मन वाले, विपरीत मानसिकता वाले, विपरीत या विरोधी काम करने वाले, विरोधी व्यवहार वाले, विरोधी विचार वाले, विरोधी तरीके से रहने वाले या विरोध करने वाले वमण। इस वमण को और बमण में कोई अंतर नहीं है। बमण, बम्मण, बम्मण, और बाद में जब इसको ब्राह्मण किया गया वो सारे शब्द एक हैं, क्योंकि ब्राह्मण तो पाली का शब्द है नहीं, आधा रह आता है उसके अंदर। तब बुद्ध ने ये देखा कि ये लोग कर क्या रहे हैं और काम क्या चल रहा है, क्योंकि जो वमण विपरीत मन वाले लोग थे उन्होंने यहाँ शराब, हिंसा, व्यभिचार, झूठ, चोरी, चकारी, आलस, मेहनत, जितनी निगेटिव चीजें थी वो सारी की सारी फ्लोट करनी शुरू कर दी, बहानी शुरू कर दी, उसका प्रचार करना शुरू कर दिया, उसका सेवन करना शुरू कर दिया। और समण लोग धीरे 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 खराब होने लगे, खत्म होने लगे, सेहत खत्म होने लगी, विचार खत्म होने लगे, परिवार खत्म होने लगे, झगड़े खत्म, झगड़े होने लगे, परिवार टूटने लगे, तो समाज बिखरने लगा।
उस समाज को इकट्ठा करने के लिए बुद्ध आए, सिद्धार्थ गौतम आए। सिद्धार्थ गौतम ने समझा, जाना कि ये जो चीजें हैं ये मन को कैसे खराब करती हैं, मन कैसे काम करता है, कैसे मनुष्य बदल जाता है। भाई कमाल की बात यह है कि पानी पीता है तो नहीं बहकता, और अगर शराब पीता है तो बहक जाता है। तो शराब में ऐसा क्या है जो उसको बहकती है, और शराब शरीर के अंदर जाके काम कैसे करती है, ये कैसे मन को दूषित करती है, और कैसे आदमी बकबक करना शुरू कर देता है, और कैसे ये पाप करने के लिए उकसाती है। जब तक नहीं पीता, जब तक पाप नहीं करता, पीने के बाद पाप करता है, पाप के लिए उकसाती है। ये सारा उन्होंने बहुत माइन्यूटली अध्ययन किया और इस अध्ययन में उन्होंने ये देखा कि शरीर पे ये चीजें प्रभाव कैसे डालती हैं। वहां उनको bodhi प्राप्त हुई। सात हफ्ते तक bodhi प्राप्त होने के बाद में उन्होंने इसको जड़ से खत्म करने के लिए, लोगों के मन को बदलने के लिए, मानसिक विचार देने के लिए और वैचारिक आंदोलन को छेड़ने के लिए उन्होंने काम शुरू किया। लोगों को सिखाना शुरू किया, लोगों को बताना शुरू किया, टीचर बनाना शुरू किया, काम शुरू किया और पूरे देश में सबको बता दिया, सबको सिखा दिया, और ये बुराइयां चली गई। ये बुराइयां चली गई तो लोग सुखी हो गए, लोग सुखी हो गए। उसके बाद में फिर राजशाही आ गई। जब सम्राट ashok आए, उसके पहले भी थोड़ी सी राजशाही थी। सम्राट ashok ने जब तक हिंसा की तब तक तो वो परेशान रहे, और जब उन्होंने हिंसा छोड़ दी और बुद्ध के इस नियम को अपना लिया जो नियम उन्होंने सुखी होने के लिए दिए थे, तो वो खुद भी सुखी हो गए और उन्होंने पूरा ईरान से लेके बर्मा तक सुखी कर दिया और हजारों साल तक ये चलता रहा। मगर तोड़ने और टूटने का जो प्रक्रिया है ये तो नेचुरल है, क्योंकि जिन लोगों को काम नहीं करना, जो लोग आलसी हैं, जो मेहनत जो मेहनत नहीं करना चाहते, जो दूसरों का फ्री का खाना चाहते हैं, जिनको पाप कर्म करने में मजा आता है, जिनको दुष्कर्म करने में मजा आता है, दुष्ट कर्म करने में मजा आता है, वो तो तोड़ेंगे भी और टूटेंगे भी, इकट्ठा तो रहने देने देंगे। तो उन्होंने तोड़ने तोड़ने के प्लान बनाने शुरू किए। तब पहली बार जो शब्द आया वो आया वर्ण। वह ड़े और पूरा रण वाला ड़े है इसमें, आधा और ड़े और पूरा ड़े, वर्ण। वर्ण का मतलब पाली में होता है रंग, यानी सेत वर्ण। वर्ण का मतलब है सफेद रंग। कढ़े वर्ण, कढ़े का मतलब है काला रंग, या पीत वर्ण, पीत का मतलब है पीला वर्ण, पीला रंग। ये जो ये हरित वर्ण का मतलब है हरा रंग। तो उन्होंने रंग भेद किया सबसे पहले, भारत में सबसे पहले रंग भेद आया, इसको वर्ण भेद बोलते हैं। और वर्ण में जब पाली से संस्कृत करके उसको चेंज किया गया अपनी भाषा में, तो आधा रे हटा के रे लगा दिया, तो वर्ण का वर्ण हो गया। तो कैसा भेद हुआ? कुछ लोग जो ऊपर से आए, पहाड़ों से आए या दूसरी जगह जहां ठंड पड़ती थी वहां से आए, उनका कोई रंग नहीं था, यानी वर्ण नहीं था कोई भी। और जो यहाँ के लोग थे, उनकी खाल का रंग मेरे जैसा होता था, जैसा मेरा है, सांवला कह सकते हैं, काला कह सकते हैं। मैं सफ़ेद नहीं था। तो जिसके पास रंग नहीं था, उसको कहा ये लोग अवर्ण हैं, अवर्ण। और जिनके पास रंग था, उनको कहा सेवन से माने निज होता है, सेवन यानी स्वयं के रंग के साथ। तो इसको ध्यान देना, अवर्ण का मतलब है बिना रंग वाला, बाद में इसको अवर्ण हो गया। और जो सवर्ण है, वो रंग वाला होता, रंग सहित होता है, उसको सवर्ण कहा गया। तो सवर्ण लोग हम हैं, रंग वाले, और अवर्ण लोग वो हैं जिनका रंग नहीं होता। मगर चूँकि हमारी मान्यता बहुत ज़्यादा थी, हम बड़े पावरफुल थे, हम राजा थे, हम शक्तिशाली थे, हम ही सेना थे, हम ही सिपाही थे, खेत खलियान हमारे, शिकारी हम, इंजीनियर हम, व्यापारी हम, बनाने वाले हम, पढ़े लिखे हम, पत्थर पर लिखने वाले हम, पढ़ने वाले हम, वैद्य हम, डॉक्टर हम, हकीम हम, यूनिवर्सिटी चलाने वाले हम, सारे काम हम करते थे, वो तो याचक थे। इसलिए बाद में उन्होंने अपने आप को भी ज़बरदस्ती सवर्ण करना शुरू किया, क्योंकि महिलाएँ हमारी इस्तेमाल की। महिला उनकी नहीं थी तो महिला सवर्ण वाली थी, वो सवर्ण वाले हो गए और धीरे धीरे वो सवर्ण से स्वर्ण हो गए और हम अवर्ण से अवर्ण वाले हो गए। मतलब बदल गया सब। देखो पाली का शब्द कहाँ से कहाँ बदला हुआ है। आज के समय कहते हैं हम वो स्वर्ण है, वो स्वर्ण नहीं है, हम स्वर्ण है भाई। हमारा सोने जैसा रंग है और वो अवर्ण आज भी है जो सफ़ेद होते हैं, उनका कोई रंग नहीं होता। ये बिल्कुल क्लियर और स्पष्ट है। इसलिए बाबा साहब Ambedkar पाली दे के जाते हैं, पढ़नी चाहिए पाली तो पता चलता है। फिर वो आगे बढ़ते हैं, यही बात नहीं बनती। तो उनके जो प्रकक होते हैं, प्रेरक, प्रकक का मतलब है प्रेरक, जो उन्होंने यहाँ हमको तोड़ने और टूटने के लिए जो चीज़ें इस्तेमाल की, वो सारी निगेटिव चीज़ें इस्तेमाल की। जो बुद्ध ने panchseela के सिद्धांत बनाए थे, वो उल्टे कर दिए। उन्होंने दारू के ठेके खोले, दारू पिलानी शुरू करी, मदराएँ चलने लगी, चोरी होने लगी, चकारी होने लगी, व्यभिचार होने लगा, आलस होने लगा, बलात्कार होने लगे, हत्याएँ होने लगी, हिंसाएँ होने लगी। ये सारे काम के साथ साथ में व्यापार में गड़बड़ होने लगी, कम तोलने लगे, चोरी करने लगे, विचार की चोरी होने लगी, सामान की चोरी होने लगी। उसके बाद धीरे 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 पैसा आ गया तो पैसे का लेन देन में चोरी होने लगी, पैसा मारना हो गया। ये सारी जितनी भी बुराइयाँ हैं, वो सारी बुराइयाँ फ्लोट हुई, हवा में बहाई गई लगातार लगातार, ताकि तोड़ने और टूटने के लिए इन चीज़ों का होना बहुत ज़रूरी है। यानी राग, द्वेष और मोह मूर्ता, ये इन तीनों में सारी चीज़ें समझ जाती हैं। तो उन्होंने जब तोड़ा ताड़ी ज़्यादा मचा दी और बहुत ज़्यादा समाज खराब होने लगा, फिर संत आए। संतों ने जगह जगह बहुत सारे संत हुए, संतों ने सत्संग किए। सत्संग का मतलब है सत्य माने सच और संग, यानी इसको संग को ही संग बोलते हैं। कहते हैं ना संग संग रहना है, इसका मतलब संग संग में रहना है। तो कोई उसके संग जा रहा है, इसका मतलब संग के साथ जा रहा है। तो संग शब्द पाली के अंदर नहीं है, संग है, संग का ही संग बना है कि मेरे संग जा रहा है, दरअसल मेरे संग जा रहा है। तो संग शब्द वहाँ से संग और संग का मतलब सेम है। इसलिए कहते हैं भैया दोनों भाई संग संग जाना, यानी संग में जाना, इकट्ठे होकर जाना, इसको संग बोलते हैं। तो संग और संग एक है। तो उन्होंने सत्संग किए, सत्संग किए, संगति की और लोगों को सिखाया और इन बुराइयों से ही हटाया संतों ने। जानते वो भी थे क्योंकि पुराने वो बुद्ध के शिष्य रहे हैं सारे सारे, हम सभी हैं, हम सभी उनकी संतान हैं। तो हम भी जानते हैं कि ये बुराइयाँ हटेंगी तो हमारा कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता, और अगर हम ये सब बुराइयाँ खत्म कर देंगे तो हम जीत जाएँगे, चाहे हम किसी भी हालत में हैं, चाहे अनपढ़ हैं, चाहे पढ़े लिखे हैं, चाहे डिग्री होल्डर हैं, चाहे डॉक्टर हैं, चाहे इंजीनियर हैं, चाहे गरीब हैं, चाहे मजदूर हैं, चाहे भूखे हैं या रूखे हैं या जैसे भी हैं, जीत जाएँगे अगर ये बुराइयाँ नहीं। क्योंकि जिसकी बुराइयाँ नहीं होंगी उसका पैसा कहीं नहीं जाता, उसकी बुद्धि कहीं नहीं जाती, उसकी सेहत कहीं नहीं जाती। तो सारे संतों ने जगह जगह बहुत सारे संत हो गए, बहुत सारे संत हो गए, समय समय पे आते रहे, आते रहे, आते रहे, आते रहे, और उन्होंने काफी हद तक समाज को ठीक कर दिया। सत्संग में पुराने लोग आप देखोगे वो कबीरपंथी रहे हैं, रविदासी रहे हैं, चोखा मेला वाले रहे हैं, नामदेवी रहे हैं, सतनामी रहे हैं। ऐसे जगह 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 छोटे मोटे छोटे मोटे हजारों संत पैदा हुए हैं जिन्होंने ये संगत की, साथ की, बताया और बताया एक ही नियम, वही panchseela के, नशा नहीं करना है, जुआ नहीं खेलना है, शराब नहीं पीनी है, व्यभिचार नहीं करना है, ये चोरी चकारी नहीं करनी है, बलात्कार नहीं करना है, लूट खसोट नहीं करनी है, किसी का पैसा नहीं मानना है, अपशब्द नहीं बोलना है, कड़वा नहीं बोलना है। ये सारी चीजें उन्होंने जो बताई हैं वही बताई हैं जो बुद्ध ने। इसलिए बुद्ध जैसे व्यक्ति कहते हैं कि जितने भी बुद्ध आएँगे, जो बताने वाले आएँगे, जितने भी संत आएँगे, यही बात बताएँगे, यही सम्यक संविधान है, यही बताएँगे वो, इसलिए वो बताते हैं। तो संतों के आने से बहुत सारी चीजें ठीक हुई और समाज ठीक हो गया, समाज चलने लगा। संत आए तो अब फिर दोबारा से जो तोड़ने वाले हैं, जो, जो क्योंकि फिर जुड़ गए, तो तोड़ने वाले और जो टूटने वाले हैं वो तो मानेंगे नहीं, वो तो लगातार तोड़ेंगे, क्योंकि तोड़ेंगे नहीं तो उनकी रोजी रोटी क्या चलेगी, काम करना पड़ेगा, खेती में जाना पड़ेगा, और तोड़ेंगे तो फूट हो जाएगी। तो संतों के बाद से फिर काम के आधार पर भेद हुआ, काम के आधार पे हुआ, स्थान पे हुआ, भाषा के पे हुआ, बोली के आधार पे हुआ, इन चीजों के भेद हुआ, अंतर हुआ, और इस अंतर को बढ़ाना शुरू किया तोड़ने वालों ने। और अंतर बढ़ाते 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 वो काम वाला जो अंतर था उसको काम में ही गोल बंद करना शुरू किया उन्होंने कि एक व्यक्ति जो काम करता है उसी काम में रह जाए ना, और वो काम के नाम जितने भी थे उनको वो छोटे छोटे नामों से जानने लगे। और ये जो आज हम जो जिनको जातियाँ बोलती हैं फिर वो पैदा हो गई। अभी हुई है 405 साल पहले, उससे पहले किसी साहित्य में जातियाँ नहीं मिलती। ये जातियाँ मिलने लगी क्योंकि हमारे जो लोग थे वो पहले सारे सारे एक साथ थे, एक काम किया करते थे, सबके सब जंगल में जाना, जंगल के काम करने, जानवर करने, दूध का करना, खाट बनानी, लकड़ी बनानी, ये सब परिवार एक करते। इनके नाम से जातियाँ नहीं होती थी, कहीं साहित्य में नहीं मिलती। कोई काम कोई भी कर सकता था मगर जातियाँ नहीं होती थी। तो उनके काम के जब घेरे बनने लगे तो वो जातियाँ बनने लगी, तो उन्होंने इसका फायदा उठाया। बहुत सारे लोग कहते हैं ब्राह्मण ने ब्राह्मण ने जातियाँ बनाई हैं। अरे भैया, अगर वो इतना अकलमंद होता, अगर वो इतना शानदार जानकार होता तो दुनिया में जातियाँ बना देता, दुनिया के जो लोग हैं उनको मूर्ख बना देता। वो अकलमंद नहीं है। ये तो बेसिकली क्या था कि हमने जो काम किया, हम घेराबंदी में खुद फंसते चले गए और उसने इसका फायदा उठाया। कारण क्या है कि मैं अगर कपड़े पे छापने का काम करूँ और मैं छेपी हूँ, छिम्पी हूँ, तो मेरे जो बच्चे हैं उस समय यही काम सीखेंगे, क्योंकि यूनिवर्सिटी तो कोई ट्रेनिंग की है नहीं और पढ़ाई कहीं है नहीं, तो रोजगार वही सीखेगा जो घर में रहता है। तो इसलिए जो छिम्पी है, छिम्पी का बेटा छापता रहता है। जो कपड़े बनाने का आदमी है उसकी जो औलाद है वो कपड़ा बनाना सीखती है, क्योंकि दिन रात उसी में रहती है। पहले छोटे छोटे काम सीखती है, फिर बड़ा सीखती है। जो खाट बनाने का काम करता है वो खाट बनाएगा, जो धनुष बाण बनाने का काम करता है वो धनुष बाण बनाएगा, जो लोहे पीटने का काम करता है वो लोहा पीटेगा, जो दूध और निकालने का जो पशुपालन काम करता है वो पशुपालन करेगा, जो खेती का करता है तो खेती करेगा। काम सारे वही सीखे जाते हैं, इसलिए इसका फायदा उन्होंने उठाया। दुनिया के इतिहास में, या ये कहें कि भारत के इतिहास में किसी किताब में भी ये नहीं लिखा हुआ कि पहली जाति कौन सी है और कब बनी और इसकी डेट क्या है और किसने बनाई और कब डिक्लेयर हुई और दूसरी जाति कब बनी और कहाँ बनी और कब डिक्लेयर हुई और तीसरी कब बनी और ये 6743 जो जातियाँ हैं ये कैसे बनी, इसका कहीं हिस्ट्री नहीं मिलती आपको, क्योंकि ये किसी ने बनाई नहीं है। अगर किसी ने बनाई होती तो वो उसका क्रेडिट लेता, वो कहता कि मैंने इसको ऐसे बनाई है, वो पूरा सिद्धांत देता कि ये व्यक्ति जब ये ऐसा ऐसा करेगा तो उसकी ये जाति है, और जब व्यक्ति कोई दूसरा ऐसा ऐसा करेगा तो उसकी वो जाति है। फिर वो लिखता कि ये जाति इससे छोटी होती है और ये दो उंगल छोटी होती है और दो इंच छोटी होती है और चार इंच छोटी होती है। फिर वो लिखता कि ये जाति अगर पहाड़ों पर जाएगी तो इतनी छोटी होगी, इसमें ये शामिल होगी तो ऐसे होगी, तो सिद्धांत देता। अगर कोई बनाता, कोई अकलबंद होता तो कोई है ही नहीं। दरअसल हवा में है सारा सिस्टम। बाबा साहब खुद कहते हैं कि ये जो जाति का सिस्टम है ये सारा का सारा एयर में है, ये मन से है, मानसिक है। क्योंकि हम काम करते थे, काम करना हमारी शान थी तो हमको कहा कि अरे ये बहुत बढ़िया पेड़ काटता है तो वो लकड़हारा हो गया, लकड़ काटने वाला हो गया। तो प्राइड की बात थी कि लकड़ी काटने का मेहनत का काम है और तब तो सारे काम मेहनत के ही होते थे। ये पढ़ाई लिखाई के काम, ये कंप्यूटर के काम, ये म्यूज़िक के काम, ये डांस के काम, ये फ़िल्मों के काम, ये ड्रामे के काम, ये काम नहीं होते थे पहले। बाज़ार भी हाट लगता था, हफ़्ते में एक बार बाज़ार लगता था, वही लोग बनाते थे, वही लोग बेचते थे। बनाने वाले ही व्यापारी थे, तो कोई ऐसी दुकानें भी नहीं होती थी। तो ये तो सब चीज़ें अभी बनी है। कितने साल हुए हैं? सौ साल, दो सौ साल, तीन सौ साल, इससे पहले कहाँ होता था? इससे पहले तो हाट लगा करती थी, किसी बड़े बड़े शहर में कोई बाज़ार बाज़ार होंगी, छोटी मोटी दुकानें। तो ये सिस्टम अब डेवलप हो रहे हैं। तो अब आप कह सकते हैं कि काम के आधार पे अगर जातियाँ हैं तो जातियाँ अब तो डबल हो चुकी हैं, तो ज़्यादा हो चुकी है। मगर जाति के सिस्टम के साथ में जो सिस्टम बना वो फ्री खाने का बना। फ्री खाने वालों ने और जो आलसी लोग थे और जो ब्राह्मण लोग थे, वो सिस्टम उनको फ्री में मिल गया। सिस्टम तो काम करने का था, वो फ्री में काम करने का मिला। उसमें उन्होंने परंपराएँ, मनगढ़ंत बातें, अंधविश्वास, पाखंड, पूखंड, ये सब डाल के मिर्च मसाला लगा के और आदमी की बुद्धि घुमा दी। क्योंकि जो लालची आदमी होता है या जिसके पास बहुत ज़्यादा धन होता है वो फंस जाता है। तो ऐसे लोग फंसने लगे, उनका काम चलने लगा। ये काम सारा सारा चल रहा था आराम से, कोई दिक्कत नहीं थी इसमें। और ये काम इतना ज़्यादा उनका चलने लगा कि उन्होंने मनुष्य को दबाने के लिए उसको जानवर तक बना दिया, क्योंकि कुछ लोगों ने इसका विरोध लगातार किया। विरोध इसलिए किया क्योंकि ये काम वो जानते थे कि ये काम गंदा है, झूठा है, देश को पीछे ले दिया जाता है, इसलिए विरोध करने वाले का दमन किया। और दमन करने का जो तरीका था वो प्रताड़ित करना, वो उनको मनुष्य ना होने का एहसास दिलाना, बहुत सारी बातें जो आप देखते हैं, गाली गलौज करना, छोटा कहना, उसके मन में ये भरना तो कुछ नहीं कर सकता, तेरे तो निकम्मा है, या उसको पैर में डलवाना, या उससे पैर धुलवाना, या उसके सर के ऊपर पैर रखना, या उसके ऊपर पैर रख के चढ़ना, या उसका पैसा नहीं देना, या उसको खाना नहीं देना, या जितना भी उसको हरेस किया जा सकता है किसी भी तरीके से, खाना पाना, बोल चाल, रहना सहना, सब तरह से, ताकि वो अपनी बात को कहे ना, क्योंकि वो विरोध करता है, वो बार बार कहता है ये ठीक नहीं है, ये गलत है, ये ठीक नहीं है, ये गलत है। ये सब चल रहा था और चरम पे था। तो बाबा साहब आ गए। तो बाबा साहब जानते थे कि ये तोड़ना तोड़ना चल रहा है, तो बाबा साहब ने उनका तोड़ना तोड़ना सारा बंद कर दिया और बाबा साहब ने उस सिस्टम को खत्म कर कर पूरा का पूरा संवैधानिक सिस्टम बना दिया। तो तोड़ना और तोड़ने का कार्यक्रम बंद हो गया। अब वो क्योंकि तोड़ने और तोड़ने वाले जो लोग हैं वो तो लगातार लगातार जारी रखेंगे ना अपना प्रयास, क्योंकि तो खत्म हो जाएँगे। भाई हमको भी खत्म नहीं होना है और उनको भी खत्म नहीं होना, खत्म तो कोई नहीं होना चाहता, ये तो नेचुरल प्रोसेस है, इसलिए इसका बुरा नहीं मानना चाहिए, मगर समझना चाहिए कि तोड़ने और तोड़ने वाले क्या कर रहे हैं। तो डॉक्टर Ambedkar ने क्या किया, 6743 टुकड़ों को तीन टुकड़ों में बंद कर दिया और जो उनके तीन टुकड़े थे उनको उनको छोड़ दिया, जिसमें वो अपने आप को वर्ण बोलते थे। उन्होंने cast नहीं बनाई, अपनी वर्ण बनाई, और वर्ण में वो वहाँ व्यापार करने वाले और जो पूजा पाठ का काम करने वाले थे वो, और जो शासन प्रशासन में लठ लेके खड़े रहते थे लठैत, उनका काम वो अलग हो गया। तो ये जो 6743 जातियों को जो तीन हिस्सों में उन्होंने तोड़ के बंद कर दिया, उनका जितना मंसूबा था तोड़ने का, वो तोड़ने का बाबा साहब ने खत्म कर दिया और इस उम्मीद से खत्म कर दिया कि ये जल्दी ही संभल जाएँगे तो ये तीनों तीनों फिर एक हो जाएँगे। ऐसा उनको चला। मगर जो तोड़े तोड़ने वाले हैं वो तो लगे पड़े हैं। बाबा साहब ने एक इशारा दिया कि राजनीतिक सत्ता दे के जा रहा हूँ, मैं धार्मिक सत्ता, जो धार्मिक समानता है, अधिकार है, वो नहीं दे पाया, मैं जो सामाजिक समानता है वो नहीं दे पाया, मगर राजनीतिक समानता दे पाया हूँ, इससे दोनों चीजें पूरी हो जाएँगी। क्या मतलब था इसका? इसका मतलब यह था कि राजनीति में जो आरक्षण दिया हुआ है उससे जो सीटें आएँगी वो सारे लोगों को इकट्ठे रहना है। यानी जो एससी की एसटी की जो सीटें हैं, चाहे वो विधान परिषद में है, चाहे विधानसभा में है, चाहे किसी कम्युनिटी काउंसिल कॉरपोरेशन में है, चाहे वो पार्लियामेंट में है, उनको इकट्ठे रहना है। उनकी एक ही पार्टी होगी कि वो चुन के जो आए हैं वो शेड्यूल cast या शेड्यूल ट्राइब के टिकट पे आए हैं, वही उनकी पार्टी का नाम रहेगा। ऐसा जानकर उन्होंने कहा था कि राजनीतिक हथियार से बाकी चीजें मिल जाएँगी, क्योंकि अगर वो 131 लोग अगर वो एक साथ रहें तो हर एक व्यक्ति को उनकी जरूरत पड़ेगी अपने पाले में लाने के लिए, तो वो अपनी बात को मनवा सकते हैं, वो अपनी बात को कह सकते हैं। और बाबा साहब को ये भी आशंका थी कि भाई ये टूट टाट जाएँगे, इसलिए कहते थे कि अगर कुछ ना हो तो कारवां को पीछे मत जाने देना। दोनों शंकाएँ थी उनको, दोनों बात थी। तो होना तो ये चाहिए था कि शेड्यूल cast लोगों को हमेशा साथ रहना चाहिए था पार्लियामेंट के अंदर, हमेशा साथ रहना चाहिए था विधानसभा के अंदर। उनका जो पहला और आखिरी या धर्म कह सकते हैं या धम्म कह सकते हैं या रिलीजन कह सकते हैं या कमिटमेंट कह सकते हैं या उनका जो वायदा है या जो उन्हें मिला है उनका ईमान के हिसाब से, क्योंकि उन्होंने ईमानदारी नहीं दिखाई, उन्होंने बेईमानी की है, अपने समाज से अपने आप से बेईमानी की है, वो चुन के आए शेड्यूल cast और शेड्यूल ट्राइब के प्रतिनिधित्व पे और फ-, और नुकसान उन्हीं को पहुँचा रहे हैं सारे सारे, इसको गद्दारी बोलते हैं। इस गद्दारी का जो हिसाब किताब कभी कुछ समाज, क्योंकि समाज भूलता नहीं है, लेता है, वो कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं होता है इसका, क्योंकि बुद्ध का ये सिद्धांत है कि जो क्र-, जो क्रिया है उसके बराबर और विपरीत प्रतिक्रिया होती है और वो हाथ के हाथ होनी शुरू हो जाती है। अच्छे कर्म करोगे तो अच्छा प्रतिक्रिया आती है और खराब करोगे तो खराब आती है, और ये सच्चा सिद्धांत है, बिल्कुल इसमें कहीं कोई दिक्कत नहीं है। मगर अभी तो हम मरे जा रहे हैं, तो इसलिए जो राजनीतिक बात आई थी कि राजनीति से लाभ हो सकता है, तो कुछ हमारे बाबा साहब Ambedkar के बाद में जो लोग आए उन्होंने कहा राजनीतिक हमें चीजें प्राप्त करनी है, इससे तोड़ना तोड़ना बच जाएगा। भाई कितनी अजीब बात है कि राजनीति से टूटना और टूटना कम होने की बजाय, खत्म होने की बजाय और बढ़ गया, राजनीतिक पार्टियाँ इतनी हो गई। इधर जो SC ST OBC जो बाबा साहब इकट्ठे गए थे उसको भी तोड़ने वालों ने लगातार लगातार तोड़ना शुरू किया। एससी के अंदर उन्होंने ए बी सी डी करके तोड़ना शुरू किया। और जो एसटी है उसमें वो शहरी एसटी और जो गाँव का एसटी है उसकी बात होने लगी। और ओबीसी के अंदर उन्होंने सबसे पहले तोड़ा, ओबीसी बनने से पहले तोड़ दिया क्रीमी लेयर और नॉन क्रीमी लेयर, और उसकी रिस्ट्रिक्शन लगा दी कि इसकी प्रमोशन नहीं होगी आरक्षण में। तो उनका तो मामला बनने से पहले ही खत्म कर दिया, एक तो मिला ही उन्हें बड़ी मुश्किल से, और उसके बाद में फिर उनको और तोड़ा, उनको अति पिछड़ा और पिछड़ा में तोड़ दिया। तो ऐसे करते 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 जो बाबा साहब ने इकट्ठा किया था, क्योंकि तोड़ने वाला तो तोड़ने में लगा हुआ है ना, तो आप देखोगे नहीं, समझोगे नहीं कि तोड़ने वाला कैसे टूट रहा है, तो फिर जोड़ोगे कैसे। तो उन्होंने एससी को भी तोड़ा, एसटी को भी तोड़ा, मतलब हम तीनों को नहीं इकट्ठा कर पाए, उन्होंने तोड़ना शुरू कर दिया और तोड़ने में कामयाब रहे। खूब झगड़े स्टेटों में होते हैं इस बात के, ए बी सी इसको नहीं मिला, माला मादी गागा आंध्र प्रदेश में खूब झगड़ा चलता है, हरियाणा के अंदर खूब ए बी सी का झगड़ा आता है, दिल्ली के अंदर झगड़ा चलता है, हर स्टेट में अति पिछड़ा पिछड़ा का। यहाँ तक कि उन्होंने हमारा एस सी एस टी का जो आयोग था उसके अगेंस्ट में एससी का अलग तोड़ दिया, एससी का आयोग अलग तोड़ दिया, ओबीसी का आयोग अलग बना दिया। मतलब तोड़ने वाला तो अपना ईमानदारी से काम कर रहा है, ये तो जोड़ने वालों के ऊपर है कि जुड़ने वाले कैसे जुड़ना चाहते हैं। तो झगड़ा तो जुड़ने का तोड़ने का है, तो अगर वो आपको नहीं तोड़ेंगे तो आप उनको तोड़ दोगे तो टूटना कौन चाहता है, कौन बनना चाहता है भैया। और अगर आप नहीं जुड़ोगे तो वो आपको तोड़ देंगे, तो आपको टूटना है, आपको मरना है तो मरो भैया, इसमें कौन क्या कर सकता है। तो राजनीतिक चीजों से जो बाबा साहब Ambedkar के बाद में कह सकते हैं साहब Kanshiram आए, उन्होंने जो समझा या कुछ नेता और आए, तो मंसूबा बाबा साहब का ये था कि सारे एससी एसटी लोग पार्लियामेंट में इकट्ठे रहेंगे। और लोगों ने क्या समझ लिया, राजनीतिक ताबी जो चाबी है वो मास्टर चाबी है जो बाबा साहब ने बताई है, इसलिए राजनीतिक पार्टियाँ बनाओ। अरे मूर्खो, तुमको समझ में नहीं आती, तुम जोड़ने का काम करने चले तोड़ने से, मतलब तुम पत्थर तोड़ रहे हो और हमको कह रहे हो कि हम तो पत्थर जोड़ रहे हैं, वो दिमाग खराब है क्या तुम्हारा? तुम उनतीस लाख संगठन बना बैठे, तुम चार लाख संगठन एक्टिवेट बना बैठे, तुम राजनीतिक पार्टियाँ इतनी बना बैठे। बाबा साहब ने कहा कि सारे जो शेड्यूल cast है इतनी तो कल तो होनी चाहिए कि अगर शेड्यूल cast के टिकट पर जा रहा है तो उसको इकट्ठा रहना चाहिए। तो ये काम उनको कहे कौन कि भाई बाबा साहब के कहने पे अगर दस साल का तुम्हें रिजर्वेशन मिला और उसमें तुमको इकट्ठा रहना था और उससे हमारे अधिकार जो लेके आने थे, जो हमारे इकोनॉमिक अधिकार थे समानता के वो लेके आने थे, जो हमारे सोशल राइट्स थे वो लेके आने थे, और तुम तो खुद ही वहाँ तोड़ने काम करने लगे, खुद ही हमें तोड़ रहे हो, इतने सारे संगठन बना दिए हैं। तो तोड़ने वालों से जोड़ने की उम्मीद मत करना। जो पार्लियामेंट में बैठे हैं वो टूटे पड़े लोग हैं, उनको समझ नहीं है कि उनको वो किस पार्टी से आए थे, किसने उनको भेजा है, उनको पता नहीं है, और वो जानते भी हैं तो मक्कड़ बना लेते हैं। और संगठनों से भी उम्मीद मत करना, क्योंकि संगठन तो खुद तोड़ने का काम कर रहे हैं, खुद तोड़ने में सहायक हैं, ये क्या जोड़ेंगे।
तो अब क्या करोगे? अब जोड़ेगा कौन? पहले तो बुद्ध आ गए तो बचा के ले गए समला बमला से। उसके बाद में फिर सम्राट अशोक ने चलाया खूब दबा के, बाद तक चलता रहा, अब तक चलता रहा, पाँच साल पहले, छह साल पहले, छह सात सौ पहले, सात सौ साल पहले संत आ गए सारे तो संतों ने कुछ हिस्सा बचा लिया तो संत भी मर लिए, खप लिए, चले गए। तो उसके बाद में फिर बाबा साहब आ गए तो बाबा साहब ने बड़ा मेहनत की और उन्होंने अकेले नहीं सारा संभाल लिया, वो वो बचा के चले गए। उसके बाद में जो नालायक से लोग आए, उन्होंने राजनीति का मतलब कुछ उल्टा समझ लिया तो राजनीतिक पार्टी बना ली, ताला चाबी मिलने लगने लगे। उससे फ़ायदा हुआ एक इंच और नुकसान हो गया दो सौ इंच। जो अधिकार आए थे वो भी चले गए। अब कौन आएगा बचाने के लिए? अब किसका दरवाज़ा देख रहे हो? अब किसका इंतज़ार कर रहे हो? अब नहीं आने वाला कोई भी। और समय इतना कोई है नहीं कि आप ये सोचो कि कोई महापुरुष पैदा हो जाएगा और वो आ जाएगा। महापुरुष को आने में, जाने में, पैदा होने में बीसों तीसों साल लगते हैं। अगर कोई महापुरुष पैदा भी होगा तो बीस तीस चालीस साल लगेंगे तब जाके होगा। तो अभी तक तो कोई दूर दूर तक दिखाई देता नहीं। तो अब कैसे बचोगे? क्योंकि अब अगर नहीं बचोगे तो मारे जाओगे। तो या तो जुड़ना है बचने के लिए, और अगर टूटना ही है तो फिर मारे जाओगे। तो कौन चाहेगा कि भाई हम मारे जाएँ? इसलिए जुड़ना है। तो अब कोई नहीं आएगा बचाने के लिए। अब आपको आना पड़ेगा। अब अत्तदीपो भव चलेगा भाई। उस सिद्धांत साफ़ दे रखा है अत्तदीप। अब वो जो वो, वो वाला सेंटेंस, हालाँकि हम दूसरे के मज़हब दूसरे की बात में यकीन नहीं करते, मगर इस बात में यकीन कर लो भाई कि जो अपनी मदद आप करते हैं उनकी मदद पूरी कायनात करती है, पूरी नेचर करती है। इस सिद्धांत को मान लो, अत्तदीप बन जाओ और दिन रात इसमें लग जाओ। जुड़ने का काम करना है, वरना तो देखो टूटने का काम तो लगातार चल रहा है और जैसे जैसे हमारे टुकड़े होते जा रहे हैं अब हम रेत में बदलने वाले हैं, हम खेत में मिलने वाले हैं रेत बनकर, फिर जुड़ना मुश्किल हो जाएगा। छोटे छोटे टुकड़े नहीं जुड़ पाते, बड़ी मुश्किल हो जाती है। बड़े बड़ों को तो एक बार जोड़ भी सकते हो। बाबा साहब बड़ी मुश्किल से रेत के टुकड़ों को कर कर इकट्ठा कर करके कर करके बड़े बड़े S C S T OBC बना गए हैं। तो अब हमको सिर्फ़ छोटा से तो फेविकॉल लगाना है, ये चिपक जाएँगे, अभी ज़्यादा नहीं टूटे हम। और अभी हमारे पास संविधान नाम का फेविकॉल है, संविधान नाम का हमारे पास में चिप, चिपकाने का पदार्थ है, इसको डाल दो तो जल्दी वैसे के वैसे चिपक जाएँगे जैसे में है। इसलिए समण संघ का पहला और आखिरी का काम है जुड़ना है और जोड़ना है। और जुड़ने जोड़ने का काम अगर नहीं कर पाए तो रेत में बदल जाओगे, रेत के ढेर में, और लाखों साल लग जाएँगी, क्योंकि रेत जब जमती है दोबारा से उसके ऊपर वज़न पड़ता है, फिर वो दबती है, फिर पत्थर में आती है, फिर वो पत्थर बनती है, इसमें कई सौ साल लग जाएँगे। आपकी पीढ़ियाँ नहीं कर पाएँगी, क्योंकि उनको तो ये पता भी नहीं चलेगा कि तोड़ना क्या होता है, जुड़ना क्या होता है। अभी सारा काम तैयार है। जो हमारे ये उनतीस लाख संगठन, चार लाख संगठन है, इन गधों को सिर्फ़ कहना है अबे जुड़ जाओ, क्यों खुद मर रहे हो और क्यों हमें मर मरवा रहे हो। अच्छा, ये नेता ना मानेंगे भाई, इनकी नेता की बड़ी दिक्कत है, क्योंकि ये तो मौत के कगार पे खड़े हुए हैं। इनको तो माला, मंच, माले, माइक और जो पैसा आता है और जो ये सब चीजें ऐशो आराम में बड़ी बड़ी गाड़ियाँ हैं, ये कल के लड़के क्या बोलते हैं आज जिनको ये नहीं समझ के कौन तोड़ रहा है और कैसे टूट रहा है, और वो तोड़ने में सहायक होकर काम कर रहे हैं, समझाएगा कौन उनको? इसलिए आपको समझाना पड़ेगा तो समझाओगे कैसे? ये समझने को तैयार नहीं है, क्योंकि आप समझाओगे तो आपको लंबी लंबी कहानी सुना देंगे। तो चलते कैसे हैं ये देखो। तो चलने का उनका जो तरीका है वो ये है कि उनकी कार में जो पेट्रोल पड़ता है उसको समाज देता है, उनके मोबाइल में जो रिचार्ज होता है उसको समाज देता है, उनके मोबाइल में जो पैसा लाता है, मोबाइल जो खरीदा जाता है वो समाज देता है, उनके उनके जो कुर्ते पजामे पर प्रेस होती है और जो धोबी उनका पैसा लेता है उसको समाज देता है, और उनके जो घर चलते हैं वो भी समाज से चलते हैं, और समाज ही टूट रहा है और समाज की वो गाड़ी लेके घूम रहे हैं। तो एक काम करो भाई, अभी ना इनका चलना फिरना बंद कर दो तब तक के लिए जब तक ये इकट्ठे ना हो जाए। तो इनको पैसा मत दो। एक काम तो ये तुरंत ही कर दो और इसका प्रचार करो दुनिया के जो युद्ध स्तर का होता है प्रचार, वैसे पैसे देंगे जब इकट्ठे हो जाओगे तब। तो कहेंगे बाबा साहब ने कहा है पे बैक टू सोसाइटी, तो उनको समझाना कि सोसाइटी को देंगे ना, पे बैक टू सोसाइटी तेरे को थोड़ी देंगे, तू तो संगठन है। वो कहेगा नहीं नहीं हम काम कर रहे हैं, हम सोसाइटी में कर रहे हैं। अरे तो कौन सी सोसाइटी को दें? उनतीस लाख सोसाइटी बना रखी है तुमने, तो चार लाख एक्टिवेट है, तो सबको अठन्नी अठन्नी भी देंगे तो भैया पंद्रह लाख चाहिए, कहाँ से लाए, हमें तो मिले नहीं पंद्रह लाख, हम कहाँ से देंगे तेरे को? तो कहेंगे नहीं हमको दो। अरे भाई तुझको देके कहाँ काम बनेगा, बहुत सारे बहुत सारे सारे लोग चीज हैं, बहुत सारे लोग हैं। तो उनको को भैया पहले तुम सब समाज बनाओ, सोसाइटी बनाओ। बाबा साहब ने कहा पे बैक टू सोसाइटी, बाबा साहब ने पे बैक टू संगठन नहीं कहा है। तो चुप हो जाएगा, तो बोलेगा नहीं, तो कहेगा ऐसे कैसे काम चलेगा, मरवा देंगे। आपको आरएसएस का एजेंट बताएगा, बीजेपी का एजेंट बताएगा, दुश्मन दुश्मन भी करेगा, ब्राह्मण का एजेंट बताएगा, मुस्कुरा देना, हंस देना, और फिर कहना कि देख मेरे यहाँ एक आईना है, शीशा है, उस आईने को ला के उसको दिखा देना कि इसमें शकल दिखाई दे रही है, इसमें देख, ये आईना तेरी शकल दिखा रहा है कि गद्दार कौन है, एजेंट कौन है, आरएसएस काम कौन करना। अबे तुम तोड़ने का काम कर रहे हो, जोड़ने कर रहे हो? अगर तुम जोड़ने का काम कर रहे हो तो तुम्हारे इतने संगठन क्यों, और अगर तुम जोड़ने का काम कर रहे हो तो तुम्हारा तुम्हारी सोसाइटी समाज एक क्यों नहीं, और तुम क्यों एक नहीं हो? तो बताओ, जोड़ने वाले लोग कभी उनतीस लाख टुकड़ों में टूटते हैं क्या? अकल से पैदल गधे, ऐसे ही बोलना उसको, तो उसको समझ में आएगा, मीठी बात समझ नहीं आती। अभी कुछ केड़ा बोलने का समय आ गया है, केड़ा नहीं बोलोगे तो मारे जाओ। तो बोलना चाहिए, जब बच्चों की बात आए और जब बच्चों के भविष्य की और बच्चों की जिंदगी की बात आए तो कठिन से कठोर से कठोर बोलना चाहिए। हमारी कोई कठोरता नहीं है, कोई लड़ाई नहीं है उनसे, हमारे समाज के लोग हैं, हमारे समण हैं, अगर हमें तोड़ रहे हैं और खुद को भी तोड़ रहे हैं तो ये ठीक ऐसे है जैसे वो चाकू लेके और अपने ही पैर को काट रहे हैं, तो चाकू तो छीनना पड़ेगा ना, तो चाकू का नाम है पैसा, तो पैसा छीन लो उनसे भाई, पैसा छीन लोगे तो हमारे बच्चे बच जाएंगे, उनको रोटी नहीं मिलेगी तो उनको समझ में आएगा कि वो गलती पे है। दूसरा काम ये करना है कि समण संघ में जुड़ने और जोड़ने का भाषण सुन के सोना नहीं है।
भाषण सुन के काम करना है। यहाँ काम करने के लिए बोला जा रहा है। ये जो मैं कर रहा हूँ ये काम है, ये मुझे शौक नहीं है। यहाँ जो मुझे रोज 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 बोलना पड़ता है ये मेरा काम है, मैं अपना काम कर रहा हूँ, ये काम आपको करना है। हम शौक के लिए नहीं बोलते, शौक के लिए बोलने के लिए हमारे पास में बहुत बहुत सारी मंचे हैं, वहां बुला के खूब तालियां पटकवा सकते हैं और ऐसी ऐसी मीठी मीठी बातें लच्छेदार छील सकते हैं कि सामने वाले यूं कहें कि भाई साहब लाए कहाँ से, क्योंकि जिसके मन जैसी बात कर दोगे वही ताली बजा देगा। इसलिए हमारा शौक नहीं है, ये काम है, हम अपनी ड्यूटी बजा रहे हैं, अपनी ड्यूटी पूरी कर रहे हैं। जो बाबा साहब ने कहा था पे बैक टू सोसाइटी, जो रिसोर्सेज और जो टाइम है, तो टाइम भी दे रहे हैं, रिसोर्सेज भी दे रहे हैं, टैलेंट भी दे रहे हैं, तो सभी दे रहे हैं। यहाँ पे जो बैठे हुए दो सौ पैंसठ लोग हैं, अभी तीन सौ लोग थे, वीडियो जाएगी तो और भी लोग बढ़ेंगे। तो आपको भी ये जो रिसोर्सेज, जो टाइम और टैलेंट का है और जो टाइम है वो देना है। तो हर दिन आपको एक घंटा फोन करना है लोगों को। आप नहीं जा सकते किसी यहाँ, कोई बात नहीं, एक घंटा फोन पर उसको सिखाओ। जो वीडियो बना सकते हैं वो वीडियो बनाओ। अभी प्रकाश सिंह सर ने और योगेंद्र सर ने वीडियो बनाने की व्यवस्था कर दी है। आपको कुछ नहीं करना, अपना जूम खोलना, टाइम बताना कि इस टाइम पे हम अपना वीडियो कंसेप्ट रिकॉर्ड कराएंगे, आपका कंसेप्ट वीडियो रिकॉर्ड हो जाएगा और वो वीडियो में लग जाएगा। आपको कुछ नहीं करना, सिर्फ अपना जूम खोल के वहां रिकॉर्डिंग करानी है। ये सुविधा आ गई है, अब ये सुविधा आप घर बैठे जूम पे वीडियो बनवा सकते हैं, वो भी टेंशन खत्म है। करना पड़ेगा, एक घंटा तो मिनिमम देना पड़ेगा, दो घंटा देंगे तो अच्छा है, चार घंटे देंगे तो बहुत अच्छा है, चौबीस घंटे नहीं चाहिए। परिवार भी चलाना अपना, क्योंकि हम भिक्खु नहीं है। चार घंटे भी दे दोगे तो भी बहुत है, दो घंटे दे दोगे तो भी बहुत है। बाबा साहब ने एक घंटे कुछ मिनट के लिए कहा है, पांच, पांच परसेंट टाइम देना है अपनी लाइफ का, तो बीस घंटे की एक घंटा बनता है और चार घंटे की जो बनती है वो लगभग दो सौ चालीस सेकंड बनती है, उसका पांच परसेंट लगभग सोलह सत्तर मिनट और बनती है। तो ये एक घंटा पांच छह जो सोलह सत्तर मिनट है ये आपको देनी है। इतना टाइम डेली आपने प्रचार प्रसार में जुड़ने और जोड़ने के लिए, जुड़ने और जोड़ने की बातें बतानी है। और कहीं कोई कठिनाई आती है तो यहाँ बहुत सारे लोग बैठे हुए हैं, पोर्टल पे पूछ लो भाई ये परेशानी है ये नहीं है। तो छोटी छोटी बातें सब बताते हैं, वीडियो में भी है। आज टाइम ज्यादा हो गया, मैं नहीं बताता क्योंकि कुछ लोग हमारे अभी हैंड रेज हैं, उनकी भी बात है। फिर भी मोटी मोटी बात यह है कि समण संघ कभी पैसा नहीं, नहीं लेता पब्लिक से। समण संघ का जो संस्थापक है वो हमारे पूर्वज है, हमें उनका नाम पता नहीं है, ना हमें उनका कुछ, क्योंकि हमारे दादा दादी हम किन्हीं की संतान तो रहे होंगे, बस जिनकी हम संतान की संतान की संतान रहे हैं वो लोग इसके समण संघ के बनाने वाले रहे हैं। समण संघ में जिंदगी में कोई नेता नहीं होता, क्योंकि आज तक किसी नेता का नाम ही नहीं पता हमें कि समण संघ में कोई नेता भी रहा। इसलिए जितने भी लोग काम कर रहे हैं ये मर खप जाएंगे, इनके नाम नहीं जाएंगे। समण संघ में मंच माला माइक नहीं होता, समण संघ में सब अपना खाना लेके आते हैं, समण संघ में सब लोग, ये सब बता दिया वरुण सिंह जी ने और बाकी लोग बता रहे हैं, सब आप जान रहे हैं, इसमें ज्यादा बड़ी बात नहीं है। फिर भी कोई प्रश्न हो तो पूछ लेना और जुड़ने जोड़ने का काम बहुत तेज कर लेना, क्योंकि जिद्द है जुड़ने की, जिद्द है जीतने की। जुड़ेंगे तो जीतेंगे और अगर नहीं जुड़ेंगे तो मारे जाएंगे और मरने को हम तैयार नहीं है। धन्यवाद।
आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi sanghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Sadhu, sadhu.